Your Highnesses, Excellencies, G20 के President के तौर पर भारत आप सभी का हार दिख स्वागत करता है इस समय जिस स्थान पर हम एकत्रित है यहां से कुछी किलोमेटर के फासले पर लगभग धाई हजार साल पुराना एक स्थम्ब लगा हुआ है इस तंब पर प्राक्रित भाषा में लिखा है हेवं लोकसा हित मुखेती अथ यम नातीसु हेवं अर्थात मानवता का कल्यान और सुख सदेव सुनिस्चित किया जाए दाहे हजार साल पहले भारत की भूमी ने यह संदेश पूरे विश्व को दिया था आईए इस संदेश को याद कर इस जीट पेंटी समीट का हम आरंब करें 21 सदी का यह समय पूरी दुनिया को नई दिशा दिखाने वाला और नई दिशा देने वाला एक महत्वपुन समय है यह वो समय है जब बर्सों पुरानी चुनोतियां हमसे नए समाधान मांग रही है और इसलिए हमें हुमन सेंट्रिक एप्रोच के साथ अपने हर दाईत्व को निभाते हुए ही आगे बढ़ना है फ्रेंक्स कोविड-19 के बाद विश्व में एक बहुत बड़ा संकट विश्वास के अभाव का आया है युद्ध ने इस ट्रस्ट डेफिसिट को और गहरा किया है जब हम कोविड को हरा सकते हैं तो हम आपसी विश्वास पर आये इस संकट पर भी विजय प्राप्त कर सकते हैं आज G20 के प्रसिडेंट के तोर पर भारत पूरी दुनिया का आवान करता है कि हम मिलकर सबसे पहले इस ग्लोबल ट्रस्ट डेफिसिट को एक विश्वास एक भरोसे में बदलें यह हम सभी के साथ मिलकर चलने का समय हैं और इसलिए सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास का मंत्र हम सभी के लिए एक पथ प्रदर्शक बन सकता है बैश्विक अर्थिववस्ता में उथल पुथल हो, नौर्थ और साउथ का डिवाइल हो, इस्ट और वेश्ट की दुरी हो फूड, फ्यूल और फर्टिलाइजर का मेनेजमेंट हो, टेरिजम और साइबर सिकुरिटी हो, हेल्थ, एनरजी और वोटर सिकुरिटी हो, वर्तमान के साथ ही आने वाली पीडियों के लिए हमें इन चुनावतियों के ठोज समाधान के तरफ बढ़नाई होगा फ्रेंक्स, भारत की G20 प्रसिडेंसी देश के भीतर और देश के बाहर इंक्लूजन का सबका साथ का प्रतिक बन गई है भारत में ये पीपर्स G20 बन गया, करणों भारतिये इस से जुड़े, देश के साथ से ज़्यादा शहरों में, दोसों से ज़्यादा अधिक बैठके हुई सबका साथ की भावना से ही भारत ने प्रस्ताव रखा था कि अफ्रिकन यूनियन को G20 की स्थाई सदस्यता दी जाए मेरा विश्वाथ है कि इस प्रस्ताव पर हम सब की सहमती है आप सब की सहमती से आगे की कारवाईश शुरू करने से पहले मैं अफ्रिकन यूनियन के अध्यक्ष को G20 के स्थाई सदस्य के रूप में अपना स्थान ग्रहन करने के लिए आमंत्रिक करता हूं आप से लिए सब्सक्राइब देघियन करने करते लिए भावड़ाग्स इसके साथ ही मैं मीडिया के साथियों से भी विनम्र आग्र करूंगा कि वे अब हमें समय दें और इस सभाग्रों से बाहर जाने का कश्ट करें इसके बाहर बात कर रहे हैं बहुत बड़ी कूटनी तक जीट भारत के लिए बहुत बड़ी कूटनी तक जीट बाहरत के लिए प्रधान मंत्री के जहां बैठे थे जैसे यह शुरू आ सबसे पहली नजर इसी बात दे गई कि G20 Presidency Indonesia, us, Brazil and South Africa but I would say rather than who helped the point to be recognized is that a common landing point was ultimately fashioned out अवारशी की स्कूल फिर्ट डेलिगेट प्लेट के नाम के आगे जो निम प्लेट थी उसमें इंडिया नहीं लिखा था इस बार भारत लिखा था अंग्रेजी में लिखा था लेकिन भारत लिखा था B-H-A-R-A-T भारत प्राइम मिनिस्टर अव भारत के नाम से प्राइम मिनिस्टर अव भारत के तौर पर प्रिधान मंतरी ने अपने opening remarks रखे जिसमें सबका साथ सबका विकास की बात की किस तरह से साथ शहरों में G20 के इस अध्यक्षता के साल में meetings organize की गई उसकी बात की तो प्रिधान मंतरी पर सबकी नदर तो उसी चीज़ पर कही है जैसी है वो आया हमने पहली तस्वीर जो देखी वो यही देखी कि वहां भारत लिखा हुआ है बिल्कुल सबकी नज़ार उसी पर कही और अभी तो G20 चल रहा है कि शोर और चुनावी साल है तो यह जो भारत लिखावा है यह कई समय पूरे साल भर जो है चाया रहेगा और इसके राजनिती खूब होगी लेकिन प्रिधान मंतरी ने अपने संबोधन में यह एकर एकटरा से फिर से भुपागा